सो हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ झारखंड बोर्ड class twelfth model set subjective का सॉल्यूशन। मैंने आपको और मैंने आपको अब तक मॉडल सेट का एमसीक्यू का मैंने आपको सॉल्यूशन बता दिया था। आज हम करने वाले हैं मॉडल सेट का Subjective क्वेश्चन। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हमारे कॉमन इंस्ट्रक्शंस की बात करते हैं। तो मैंने आप सबको पहले बता चुका हूँ कि जो क्वेश्चन आने वाला है वो कैसा है। मैंने कहा था इसमें पेपर के टोटल तीन पार्ट है, है ना। पहला पार्ट है जो क्वेश्चन नंबर एक से लेकर सात तक रहेगा, जिसको हम सेक्शन ए बोलेंगे। इसमें टोटल आपके पास सात क्वेश्चन रहेंगे। सात में से आपको कोई पांच क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करना है। इसे हम शॉर्ट आंसर क्वेश्चन बोलते हैं। बात करेंगे जो हमारा सेक्शन बी होगा वो आठ से लेकर चौदह तक होगा। यहाँ भी आपको टोटल सात क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इन सात में से भी आपको कोई पांच क्वेश्चन ही सॉल्व करना है। और जो आपका सेक्शन सी होगा वो आपका पंद्रह से लेकर उन्नीस तक होगा, यानी यहाँ पर टोटल आपको पांच क्वेश्चन यहाँ भी मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर पांच में से आपको कोई तीन क्वेश्चन ही सॉल्व करने वाला है। ठीक है, याद रखिएगा कि आपको एग्जाम में कैलकुलेटर अलाउड नहीं है, तो कोई कैलकुलेटर ले जाने की कोशिश ना करें, गलती से भी आपको लेके नहीं जाना है। ठीक है, अगर आपको कोई लॉग यूज टेबल का यूज पड़ता है तो वो आपको दिया जा सकता है, है ना। बात करते हैं हम सबसे पहला क्वेश्चन बात करते हैं। ये पहला क्वेश्चन है जो हमारा वन मार्क्स का क्वेश्चन है। बता रहा हूँ इसमें से आपको कोई पांच क्वेश्चन ही सॉल्व करना है। सात में से कोई पांच ही क्वेश्चन सॉल्व करना। मैं आपको यहाँ पर सारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताऊंगा। कह रहा है what is the electrostatic potential due to an electric dipole at an equatorial point. Equatorial point पर पूछ रहा है, बताओ डाइपोल मोमेंट जो जो इलेक्ट्रिक डाइपोल है उसका पोटेंशियल कितना होगा। तो देखो डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, मैं आपको सिर्फ यहाँ डायग्राम बना दे रहा हूँ, आपको डायग्राम बनाना नहीं है वहां पर। तो कहता है मान लो अगर मेरे पास अगर ये डाइपोल है, यहाँ चार्ज माइनस क्यू है, यहाँ पर चार्ज अगर प्लस क्यू है, तो कह रहा है बताओ इसके इक्विटोरियल पॉइंट हम इसे बोलते हैं ना, इसे बोलते हैं विषुवतीय बिंदु बोलते हैं, यानी इसका मिड पॉइंट बोलते हैं एकदम। तो कह रहा है बताओ किसी पॉइंट पी पर आ, कितना होगा, हम एक पॉइंट पी पर कितना होगा पोटेंशियल, है ना। हमें पोटेंशियल पी फाइंड आउट करना है इस पी पॉइंट पर। तो अगर मान लो ये दोनों डिस्टेंस अगर आर आर है तो पी पॉइंट पर पोटेंशियल होगा जो माइनस क्यू चार्ज के कारण कितना होगा, तो माइनस क्यू चार्ज के कारण हम अगर we one लिखते हैं तो we one की हो जाएगी minus K Q by R, ठीक है। और दूसरा चार्ज जो प्लस क्यू चार्ज है, इस चार्ज के चलते जो पोटेंशियल होगा इसकी वैल्यू होगी we to की वैल्यू होगी plus K Q by R. याद रखना यहाँ पर दोनों हम, मैंने कहा था पोटेंशियल में हमेशा विथ साइन पुट करते हैं। तो टोटल पोटेंशियल एट पी पे कितना होगा, टोटल पोटेंशियल पी पर होगा V one plus V two और कितना हो जाएगा minus K Q by R, और ये हो जाएगा plus K Q by R. कितना हो जाएगा टोटल ऐड होकर दोनों प्लस माइनस जीरो, कितना आ जाएगा पोटेंशियल हो जाएगा जीरो। तो यहाँ से आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, आपका पोटेंशियल कितना होता है वो जीरो होता है एट पॉइंट पी पर। ठीक है, बात समझ आ गई। तो आपको सिर्फ वन मार्क्स लिखना है, आप शायद वो डायरेक्टली जीरो भी पुट कर सकते हैं, इतना लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आपको लगता है कि आप लिख सकते हैं तो आप इसको चाहे तो लिख भी सकते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है a cell of EMF E and internal resistance R draw a current I. क्या write the relation between terminal voltage V in terms of E I and R, है ना। ये क्वेश्चन आपका एक सेल का क्वेश्चन है जिसमें कह रहा है कि एक ईएमएफ है वो ई गिवन है और एक सेल का हमें जो आंतरिक जो प्रतिरोध है वो हमें आर गिवन है, इंटरनल रेजिस्टेंस हमें स्मॉल आर गिवन है। कह रहा है वो कितनी करंट खींच रहा है, उसमें कितनी करंट फ्लो कर रही है, I current flow कर रही है। तो बता, कह रहा है बताओ कि terminal voltage V E I और आर में रिलेशनशिप क्या होगा, यानी हमें ये वी किसके इक्वल होगा।
तो बता दूं इसका सबसे पहले कि इसका सर्किट क्या होता है। सब कुछ ऐसा कह रहा है कि अगर एक बैटरी ई है जिसका ईएमएफ ई है, है ना, और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस अगर स्मॉल आर है, और इसमें से जो करंट फ्लो कर रहा है वो करंट कितना फ्लो कर रहा है, वो करंट अगर जो फ्लो कर रहा है वो अगर आई करंट फ्लो कर रहा है, तो कहता है कि इस दो पॉइंट का, है ना, मान लो इन दो पॉइंट ए पॉइंट और बी पॉइंट के बीच का पोटेंशियल कितना होगा, है ना, कितना होगा। तो इस बीच का पोटेंशियल अगर हम कहते हैं अगर V है तो इस V का फॉर्मूला क्या होगा, तो इस V का फॉर्मूला होता है V equal to E minus I R, ठीक है। ये होता है टर्मिनल टर्मिनल वोल्टेज का होता है फॉर्मूला, याद रहेगा। वन मार्क्स में आपको इतना ही लिखना है ना, चाहे तो डायग्राम बना सकते हो, नहीं तो डायरेक्टली आप ये इक्वेशन लिखना लिख सकते हो, क्योंकि आपसे सिर्फ इक्वेशन पूछा गया था तो आप सिर्फ इक्वेशन लिख के आएंगे, ठीक है। चलो कह रहा है बताओ where on the earth surface angle of dip is 90 degree. बताओ पृथ्वी के किस सतह पर, है ना, नमन कोण की वैल्यू 90 डिग्री होती है, अर्थात हम कह रहे हैं कि एंगल ऑफ डिप की वैल्यू 90 डिग्री होती है। तो आपको पता है एंगल ऑफ डिप की वैल्यू कितनी होती है 90 डिग्री, वो आपकी होती है एट पोल्स पर ना, ध्रुवों पर होती है। तो बात क्या होगा, करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, इसका आंसर लिखोगे आप एट पोल्स, या फिर हिंदी में लिखोगे आप ध्रुवों पर होती है। आते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर की, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना, थोड़ा ध्यान से सुनना क्वेश्चन को। क्या लिख रहा है, how does power of a convex lens vary if the incident red light is replaced by violet light. कह रहा है कि अगर एक कॉन्वेक्स लेंस है, कह रहा है उसका पावर कैसे चेंज होगा अगर हम जो रेड लाइट, जो पहले जो रेड लाइट था उसको हटा के अगर हम एक वायलेट लाइट का लाइट यूज करें, है ना, यानी अगर हम लाल प्रकाश की जगह अगर हम कोई बैंगनी प्रकाश यूज कर ले, तो बताओ अब उस कॉन्वेक्स लेंस का यानी उत्तल लेंस का शक्ति में किस प्रकार का चेंज आएगा, यानी उसके पावर में किस कैसे चेंज आएगा। तो सबसे पहली बात है कि हमें पढ़ना चाहिए कि पावर का फॉर्मूला क्या होता है। पावर का फॉर्मूला होता है P इक्वल टू होता है, हमें पता है कि वन बाई एफ होता है, ठीक है। और हमें पता है वन बाई एफ का वैल्यू का फॉर्मूला क्या था, one by F, one by F का फॉर्मूला था mu minus one into one upon R one minus one upon R two, ये हमें पता है यहाँ पर, ठीक है। अब देखो ये जो टर्म है ये टर्म तो कभी चेंज नहीं करता है, ठीक है। तो ये तो यानी यहाँ पर जो चेंज कर सकता है वो टर्म कौन सा है, चेंज जो टर्म चेंज कर सकता है वो हमारा म्यू माइनस वन का टर्म है, जो यही चेंज करेगा। और ये किसके देखा जाए तो ये जो पावर है वो कह सकते हैं कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, यानी जो शक्ति होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा म्यू माइनस वन के, यानी ये सिंपली जिसका म्यू ज्यादा होगा उसका पावर ज्यादा होगा। अब हमें बात करते हैं कि म्यू किसका ज्यादा होता है। तो हमें पता है कि यहाँ पर जो है आपका म्यू है, है ना, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वेवलेंथ के, यानी लैम्डा के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल चलता है। और हमें क्या पता है, और हमें पता है कि लैम्डा जो होता है वो रेड का ज्यादा होता है किससे, वायलेट से, है ना। वेवलेंथ रेड की ज्यादा होती है, लाल रंग की ज्यादा होती है, वायलेट की कम होती है। तो इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा वो जस्ट क्या हो जाएगा, उल्टा, है ना, यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का ज्यादा होगा, वायलेट का ज्यादा होगा। और मैंने कहा जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होगा उसका पावर भी ज्यादा होगा, है ना। क्यों? क्योंकि देखो इक्वेशन नंबर वन में कैसा था, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल डिपेंड करता है पावर, यानी जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा उसका पावर ज्यादा। तो यहां से बोल सकते हैं कि पावर ऑफ रेड ये कम होगा किससे, पावर ऑफ वायलेट से।
तो हमसे अगर क्वेश्चन पूछा था कि अगर हम एक रेड लाइट की जगह हम एक वायलेट लाइट यूज कर लें तो पूछ रहा है कि बताओ उसका पावर कैसे चेंज होगा। तो पावर क्या होगा, पावर बढ़ जाएगा, है ना, पावर ऑफ लेंस बढ़ जाएगा, है ना, पावर ऑफ लेंस इंक्रीजेस, है ना, चाहे जो हिंदी मीडियम वाले लिख लोगे शक्ति बढ़ जाती है, है ना, क्या होगी, उत्तल लेंस की शक्ति बढ़ जाएगी। बात समझ आ गया, ये सिंपल सा एक क्वेश्चन था, ठीक है, आपको इतना लिखना है। आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 5 की, लिख रहा है state two characteristics properties of nuclear force, है ना, आपको नाभिकीय बल के दो गुण बताने हैं, तो आपको दो गुण बड़े अच्छे से लिख के आने हैं, है ना। 1 मार्क्स का क्वेश्चन है तो 2 मार्क्स, 2 पॉइंट लिखोगे तो point five, point five marks आपको यहाँ से मिल जाने वाला है। तो यहाँ पर देखते हैं जो दो बल क्या क्या होंगे बता दूं। तो सबसे पहला होता है कि they are strongest force in the nature, प्रकृति का यह सर्वाधिक प्रबल बल है, सबसे ज्यादा बल होता है वो कौन सा फोर्स है, वो हमारा न्यूक्लियर फोर्स है। दूसरा पॉइंट कहता है ये कहाँ पे एक्ट करता है, ये तो पहला पॉइंट हो गया। बात करते हैं सेकंड पॉइंट की, तो सेकंड पॉइंट ये कहाँ एक्ट करता है, तो कहता है it works only between nucleons, है ना, यानी किसके बीच वर्क करता है, ये सिर्फ न्यूक्लियॉन्स के बीच ही वर्क कर सकता है, है ना। और न्यूक्लियॉन्स क्या होता है, न्यूक्लियॉन्स होता है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को बोलते हैं, है ना। तो न्यूक्लियॉन्स हम किसे बोलते हैं, न्यूक्लियॉन्स हम बोलते हैं न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन को साथ में, न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन, है ना। न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को कंबाइंड फॉर्म में हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं न्यूट्रॉन, है ना, इसे हम न्यूक्लियॉन्स बोलते हैं कंबाइंड फॉर्म में। दोनों को एक साथ क्या बोलेंगे हम, न्यूट्रॉन बोलेंगे। किसे किसे, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को, ठीक है। तो आपको बस यहाँ पर दो पॉइंट लिखना है, दो पॉइंट आप लिख के चले आएंगे और कोई ज्यादा कुछ लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये 1 मार्क्स का क्वेश्चन है। आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 6 की, क्या name the electromagnetic wave used for study crystal structure of solid, है ना। ये क्वेश्चन आपके एमसीक्यू में भी दिया हुआ था, वही क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है। तो वहां पर हम किस टाइप का रे का यूज करते थे, है ना, हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के किस पार्ट का यूज करेंगे, कौन से तरंग का यूज करेंगे, किसके लिए, ठोसों की क्रिस्टल संरचना का अध्ययन करने के लिए, यानी study the crystal structure of solid. इसका आंसर क्या होगा, ये हो जाएगा हमारा एक्सरे, है ना। हम किसका यूज करते हैं, हम एक्सरे का यूज करते हैं, यानी हम एक्स किरणों का यूज कर, है ना, एक्स किरणों का प्रयोग हम करते हैं किसमें, क्रिस्टलों के स्ट्रक्चर को स्टडी करने के लिए। आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 7 की, है ना। क्वेश्चन नंबर 7 कहता है कि draw the logic symbol of NOR gate, है ना। नॉर गेट का आपको लॉजिक सिंबल बनाना है, सिर्फ सिंबल उसका क्या होता है, ठीक, और कुछ नहीं बनाना है। तो सिंबल कैसे बनाते हैं, तो नॉर गेट बनाना सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, एक ऑर गेट बनाएंगे। तो ऑर गेट कैसा होता है, ये हो गया हमारा ऑर गेट, ठीक है, ये बन गया हमारा ऑर गेट, ठीक है। इनके इनपुट बना लेना, ए एंड बी इनपुट हो गए, और इसके आगे एक लगा लो डॉट, ये क्या बन जाता है, इसको हम लोग बोलते हैं, है ना, ये जो ऊपर हमने आगे सर्कल लगा दिया, सर्कल बन जाता है नॉट, तो क्या बन जाएगा ये, ये गेट बन जाएगा हमारा नॉर गेट, है ना। बस आपको इतना ही बनाना है, ये हो जाएगा हमारा नॉर गेट का सिंबल, है ना। तो लिख सकोगे आप सिंबल ऑफ नॉर गेट, ठीक है, हो गया, बात समझ आ गया। लिख लेना यहाँ पर चाहे तो ए लिख लो, इसे बी लिख लो और यहाँ पर लिख लेना वाई। ठीक है, तो ये रहा हमारा वन मार्क्स का क्वेश्चन। तो हम क्वेश्चन नंबर सेकंड पार्ट जो कि हमारा सेक्शन बी है, सेक्शन बी में क्या करना है, आपको कोई पाँच क्वेश्चन के आंसर करना है, साथ में से कोई पाँच क्वेश्चन आपको यहाँ पर अटेम्प्ट करना है। बात करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है, देखो देखा टू पॉइंट चार्ज और दोनों पे चार्ज कितना है, एक twenty into ten to the power minus six coulomb given है और दूसरा चार्ज हमारे पास गिवन है minus four into ten to the power minus six coulomb are separated by a fifty centimetre distance in air, यानी दो चार्ज है और दोनों चार्ज को पचास सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है। तो कह रहा है बताओ find the points on the line joining the charge where the electric potential is zero, है ना। तो कह रहा है उस लाइन पर यानी उन दोनों चार्ज के बीच के, के बीच वो कौन सा पॉइंट होगा जहाँ पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जीरो हो जाएगा, यानी उसका विभूत विभव शून्य हो जाए हमसे। और फिर हमसे पार्ट बी में कह रहा है कि also find the electrostatic potential energy of the system, यानी निकाय की स्थिर वैद्युत स्थितिक ऊर्जा भी ज्ञात करनी है। तो पहले बात करते हैं हम पार्ट नंबर वन की बात करते हैं। पार्ट नंबर वन कैसे करेंगे, तो पार्ट वन कहते हैं कि ये तरह देखो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ एक चीज करके यहाँ पर कि देखो हमारे पास एक चार्ज दिया है, क्यू वन की वैल्यू गिवन है, ठीक है, क्यू वन की चार्ज हमें यहाँ पर वैल्यू गिवन है, क्यू टू भी हमें गिवन है minus four into ten to power minus six coulomb given है, और हमें आर ध्यान देना यहाँ पर जो डिस्टेंस गिवन था वो हमें फिफ्टी सेंटीमीटर है, मैंने इसको पॉइंट फाइव मीटर में कन्वर्ट कर लिया है, ठीक। फिर बात करते हैं हम यहाँ पर देखो यहाँ पर मैंने दो चार्ज रख लिए, चार्ज कैसे रख लिया, एक मैंने चार्ज रखा क्यू वन, एक चार्ज रखा मैंने यहाँ पर क्यू टू, ठीक है। दोनों के बीच में जो डिस्टेंस कितना है, दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो जीरो पॉइंट फाइव मीटर का है, ठीक। लेट सपोज एक पॉइंट P हो गया, इस पॉइंट P पर हम बोलते हैं कि नेट पोटेंशियल कितना है, जीरो हो जा रहा है। तो ये P पॉइंट कितना होगा, तो ये P पॉइंट है वो देखोगे तो x1 Q1 चार्ज से ये x डिस्टेंस पर होगा मान लो, तो Q2 चार्ज से कितना हो जाएगा zero point five minus x distance पर। तो हम इस पहले Q1 चार्ज के चलते के चलते पोटेंशियल कितना होगा, V1 का फॉर्मूला हो जाएगा K Q1 by X, and similarly V2 का फॉर्मूला क्या हो जाएगा K Q2 by zero point five minus X. बात करते हैं इसके बाद हमसे कह रहा है कि नेट पोटेंशियल जीरो होना चाहिए इस पी पॉइंट पी पर, तो इस पॉइंट पी पर दोनों का सम कितना होगा, सिंपल हमारा जीरो हो जाना चाहिए। तो मैंने क्या किया, दोनों का पोटेंशियल को जीरो इक्वेट कर दिया, क्योंकि हमें जीरो का कहा है कि होना चाहिए। तो यहाँ पर रख के सॉल्व करते हैं, इसको मैंने रख दिया, दोनों की वैल्यू पुट कर दी, इसको जीरो से इक्वेट किया। यहाँ से क्या होगा कि देख लो यहाँ से आपका Q1 और के से और के का टर्म कैंसिल आउट हो जाएगा, बच जाएगा Q1 by X equal to minus Q two by zero point five minus X. अब क्या करते हैं, अब मैं यहाँ पर दोनों की वैल्यू को यहाँ पर पुट करता हूँ। देखो तो मैंने पुट कर दिया Q1 की वैल्यू twenty into ten to power minus six by X is equal to minus sign, देखना पहले एक साइन रहेगा माइनस पहले से, बाहर में माइनस साइन पहले से है, into minus four into ten to power minus six. याद रखना जब भी हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या electric potential energy find out करते हैं तो हमेशा चार्ज को विथ साइन पुट करते हैं, हाँ ये बात को याद रखना है हमेशा। तो यहाँ पर सॉल्व किया मैंने फोर से किया, फाइव टाइम्स में हमारा कैंसिल हो गया, तो आ गया यहाँ से देखना five by X equal to one upon zero point five minus X. इसको और हम करा क्या करते हैं यहाँ पर, हम यहाँ पर कर लेते हैं थोड़ा सा क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं चीजों को। क्रॉस मल्टीप्लाई करने पर कितना आ जाएगा, zero two point two, two point five minus five X equal to X. तो इस फाइव एक्स को इधर ले जाओ तो बन जाएगा total six x equal to two point five, तो एक्स वैल्यू हो जाएगी two point five by six. ये आ जाएगा, सॉल्व करने पर आएगा जीरो पॉइंट वन सिक्स मीटर, और इसको आप फिर से सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लोगे तो कितना आ जाएगा, एक्स की वैल्यू हो जाएगी 41.6 सेंटीमीटर। ये नहीं वो डिस्टेंस है जहां पर यानी दोनों लाइन के बीच का ये एक्स की ये 41.6 सेंटीमीटर डिस्टेंस पर जो टोटल पोटेंशियल हो जाएगा वो कितना हो जाएगा आपका जीरो हो जाएगा। ये आपका हो गया न्यूमेरिकल ना, स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सारा बता दिया। सेकंड पॉइंट कह रहा है हमसे, सेकंड पॉइंट हमसे कह रहा है कि फाइंड, है ना, कह रहा है also find the electrostatic potential energy of the system, है ना, electrostatic potential energy of the system कितनी होगी। तो क्या करते हैं, मैं ये हो, हमारे पास हो गया फॉर्मूला किसका हो गया, ये फॉर्मूला होता है हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी का। फिर से बात कर रहा हूं कि के के हमने पुट की nine into ten to power nine, ठीक है, और Q1 क्या हो जाएगा value twenty into ten to power minus six coulomb, और Q2 की वैल्यू हो जाएगी देखना विथ साइन माइनस साइन, है ना, तो minus four into ten to power minus six. सबको रख के यहाँ पर मैंने सॉल्व किया तो सबको रख के रखने पर सॉल्व करने पर कितना आ गया minus forty one four four zero into ten to power minus three joule, इसको हम सकते हैं वन पॉइंट फोर फोर जूल। ये हो जाएगा आपका पोटेंशियल एनर्जी, है ना, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगा minus one point four four joule, है ना। आंसर हमारा नेगेटिव में आएगा। बात समझ आ गई। आगे चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर बात करते हैं नाइन की। क्वेश्चन नाइन कहता है draw a sketch showing the basic element of AC generator and state its principle, है ना। तो कह रहा है कि एक एसी मैंने एक एसी जनरेटर के मूल अवयव को दर, को दर्शाने वाला एक चित्र बनाइए और तथा जनरेटर के इसके सिद्धांत को भी आपको बताना है आप, ठीक है। तो बात करते हैं, सबसे पहले हमसे कहा है कि उसके स्केच करना है, तो ये रहा उसका डायग्राम, है ना। यहाँ पर देख लो क्या क्या है यहाँ पर सब कुछ डायग्राम में, आपको डायग्राम ऐसे ही बना के आना है, इंग्लिश मीडियम चाहे हिंदी मीडियम हो, दोनों के लिए सेम डायग्राम रहेगा, ठीक है, दोनों के लिए सेम डायग्राम रहेगा। तो ये हो गया इसका डायग्राम। अब आता है स्टेट इट्स प्रिंसिपल, इसका ये किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है। तो बात करते हैं प्रिंसिपल, है ना, देखो इंग्लिश और हिंदी मैंने दोनों में रखा है यहाँ पर, तो दोनों लोग अपना अपना सेंटेंस देख लो। तो कहता है ये किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है, तो it works on the principle of electromagnetic induction, है ना। ये किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है, ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के प्रिंसिपल पर वर्क करता है। यानी जब एक कॉइल को यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में घुमाया जाता है तो क्या होता है, उसमें एक ईएमएफ इंड्यूस होता है। क्या होगा, उसमें एक ईएमएफ इंड्यूस होगा। जब भी आप एक कॉइल को एक मैग्नेटिक फील्ड में घुमाओगे तो क्या होगा, उसमें एक ईएमएफ इंड्यूस होगा। क्यों होगा, क्योंकि उसमें से फ्लक्स चेंज होता है, है ना। क्यों, क्योंकि जो कॉइल घूमेगा तो उस पर एक टॉर्क लगेगा, टॉर्क लगने पर जैसे जैसे वो घूमेगा उस पर फ्लक्स चेंज होगा, ठीक है। तो यानी ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो ये एक विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। यानी जब एक कॉइल को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है तो उसमें एक प्रेरित ईएमएफ उत्पन्न हो जाता है। आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बात करते हैं टेन की।
कह रहा है how does the fringe width of interference fringe change when the whole apparatus of Young's experiment is kept in a liquid of refractive index 1.3, है ना। वैसे क्वेश्चन 3 मार्क्स का है तो 3 मार्क्स के आंसर ही आपको यहाँ पर लिखना है। तो कह रहा है कि जब एक पूरे इंटरफेरेंस जो सेटअप है हमारा यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का, उसको अगर हमने एयर के जगह एक लिक्विड में डुबा दिया जिस लिक्विड की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी उसका अपवर्तनांक कितना है 1.3 है, तो कह रहा है बताओ उसकी फ्रिंज विड्थ कैसे चेंज होगा। तो हमें पता है कि जो बीटा का फॉर्मूला क्या होता है, हमें पता है कि ये फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला होता है लैम्डा डी बाई डी। यहां से अगर आप देखोगे, थोड़ा ध्यान दोगे तो आपको दिखेगा कि जो बीटा है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है, आपके लैम्डा के, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। कौन आपका बीटा, यानी फ्रिंज विड्थ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाता है आपके किसके, वेवलेंथ के। तो यहाँ से अगर अगर हम रेशियो निकालें तो beta dash by beta equal to lambda by by lambda. Lambda dash क्या है, लैम्डा डैश वो उसकी वेवलेंथ है जब उसको हम लिक्विड में रख देंगे, है ना। लैम्डा डैश क्या हो जाएगा जब उसको हम लिक्विड में रख देंगे। और हमें क्या पता है, सिंस हमें ये भी पता है कि जो लैम्डा होती है, है ना, लैम्डा डैश वो क्या होता है, लैम्डा बाई म्यू हो जाता है। यानी लैम्डा की वैल्यू कितनी हो जाती है, जो बाद का जो वेवलेंथ होगा किसी लिक्विड में डालने पर, तो उस लिक्विड में जो फ्रिंज यानी जो लाइट है उसकी वेवलेंथ क्या हो जाती है, लैम्डा बाई म्यू हो जाती है, है ना। जो पहला वेवलेंथ होगा उसका डिवाइड बाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कर दो, इतनी हो जाती है। आगे करते हैं तो यहाँ से तो फिर हमें नजर आता है, इसको हम और सॉल्व करें तो यानी बीटा डैश बाई बीटा की वैल्यू हो जाएगी, तो मैंने लैम्डा डैश की क्या पुट कर दिया, लैम्डा बाई म्यू पुट कर दिया, और डिवाइड बाई लैम्डा था ही पहले से, ठीक है। तो यहाँ से लैम्डा से लैम्डा का टर्म कैंसिल आउट हो गया, तो बीटा बाई बीटा डैश की वैल्यू कितनी हो गई, वन बाई म्यू हो गई। बीटा को हम ले जाते हैं इधर राइट साइड ले जाते हैं, तो ये बन जाएगा beta dash equal to beta by mu, और इस म्यू की वैल्यू पुट के मैंने क्या कर दिया, 1.3 पुट कर दिया। इससे क्या हुआ, यानी जो फ्रिंज पहले थी उसको 1.3 से डिवाइड कर दो, 1.3 से डिवाइड करने पर क्या हो जाएगा, नंबर 1 से बड़ा है तो फ्रिंज विड्थ यानी जो बीटा डैश है वो बीटा से छोटा हो जाएगा, यानी फ्रिंज की विड्थ क्या होगी, वो डिक्रीज कर जाएगी, यानी जो फ्रिंज की चौड़ाई है वो कम हो जाएगी। याद रखना फ्रिंज की चौड़ाई यहां पर कम हो जाएगी, याद रखना अच्छे से। चलो अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 के लिए। कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर 11 में कि write the distinguish features between diffraction pattern, है ना, हमसे डिफ्रैक्शन पैटर्न के बारे में पूछा गया है, due to a single slit and interference fringe produced in Young's double slit experiment, है ना। तो कह रहा है एक, एक जो डिफ्रैक्शन पैटर्न जो सिंगल स्लिट से होता है उस पे जो फ्रिंज विड्थ बनता है, है ना, जो, जो भी वहां पर आपको फ्रिंज दिखाई देता है, और एक इंटरफेरेंस जो हम यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट करते हैं उसके द्वारा जो फ्रिंज बनता है, उन दोनों में डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि पहले मैंने यहाँ पर लिखा है इंटर इंटरफेरेंस लिखा है, फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर आपको डिफ्रैक्शन लिखा हुआ है। तो बात करते हैं सबसे पहले कि इंटरफेरेंस क्या होता है और डिफ्रैक्शन क्या होता है। सिंस ये तीन मार्क्स का क्वेश्चन तो आपको तीन तीन पॉइंट डिफरेंस लिखने पड़ेंगे, ठीक है। तो जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स हैं वो हिंदी मीडियम वाले अपने स्टूडेंट्स पढ़ते रहें, आंसर मैं आपको इंग्लिश पे समझाता हूँ क्या कह रहा है। तो कहता है इंटरफेरेंस क्या है, इंटरफेरेंस क्या है, इट इज द फेनोमेना, है ना, एक ये घटना है, it phenomena of superposition of two wave coming from the two different coherent sources. तो इंटरफेरेंस क्या होता है, जब दो डिफरेंट कोहेरेंट सोर्सेज से दो वेवलेंथ आती है और आपस में सुपर इंपोज करती है तो इंटरफेरेंस होता है। बात करते हैं कि डिफ्रैक्शन क्या होता है, तो it is the phenomena of superposition of two waves.
ये भी दो वेव का सुपरपोजिशन होता है, लेकिन ये वेव कहाँ से आती है, ये सेम वेव फ्रंट से आती है वेव, है ना। सेम वेव फ्रंट से जब दो वेव्स निकलती है तो वो आपस में सुपर इम्पोज करके क्या बनाती है, वहाँ पर हमारा डिफ्रैक्शन पैटर्न बनाती है। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन टू में, इन इंटरफेरेंस पैटर्न, यानी जो इंटरफेरेंस पैटर्न में जो all bright fringe lines and are equally bright and equally spaced, जो जितनी ब्राइट फ्रिंज बनती है इंटरफेरेंस पैटर्न में सब एक समान चौड़ाई की होती है, सब एक सरकार एक समान रूप से चमकीली भी होती है। और जबकि बात करते हैं डिफ्रैक्शन पैटर्न में क्या होता है, तो डिफ्रैक्शन में क्या होता है कि all bright fringes are not equally bright और एंड इक्वली वाइड। तो डिफ्रैक्शन में जबकि जितनी फ्रिंज होती है ना वो इक्वली ब्राइट होती है, ना उनकी चौड़ाई इक्वल होती है, ना ही उनका चमकीला भी एक समान रूप से नहीं होता है, है ना। उसमें जो, जो, अ, सेंटर का जो होता है फ्रिंज वो सबसे ज्यादा चमकीला होता है, उसकी चौड़ाई सबसे ज्यादा होती है। जबकि हम बात करते हैं डिफ्रैक्शन, अ, इंटरफेरेंस में क्या होता है, इंटरफेरेंस में all dark lines are totally dark. तो इंटरफेरेंस पैटर्न में क्या होता है, जो डार्क फ्रिंज बनेगी वो कंप्लीटली डार्क होती है, बिल्कुल ब्लैक होती है, जबकि डिफ्रैक्शन में ऐसा नहीं है, है ना। Dark lines are not, dark lines are perfectly dark, इसमें भी होती हैं, लेकिन their contrast and bright and bright lines and width goes on decreasing with angle of diffraction. लेकिन उनकी जो कॉन्ट्रास्ट होती है और उनकी जो तीव्रता होती है और उनकी जो चौड़ाई होती है वो एंगल ऑफ डिफ्रैक्शन के साथ कम होती चली जाती है। ठीक है, बात हो गया, ये तीन है जो आपको यहाँ पर डिफ्रैक्शन, जो तीन जो चेंजेज हैं, यानी तीन में जो डिफरेंस है, ये आपको वहाँ पर लिख के आना है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की। क्वेश्चन 12 क्या रहा है, define the term threshold frequency and as used in photo electric effect. Photo electric effect के संदर्भ में थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या होती है, जिसको हम देहली आवृत्ति भी बोलते हैं। और सेकंड पॉइंट हमसे कह रहा है कि plot a graph showing the variation of photo electric current as a function of anode potential, है ना। तो कैसे लिखना है हमें, वेरिएशन लिखना है, किस किस के बीच में हमें ग्राफ ड्रॉ करना है, एक फोटो इलेक्ट्रिक करंट और एनोड पोटेंशियल के बीच में हमें ग्राफ ड्रॉ करना है, किसके लिए, दो लाइट बीम के लिए, जिनकी फ्रीक्वेंसी तो सेम है, है ना, बट उनकी इंटेंसिटी अलग अलग है, यानी I one और आई टू डिफरेंट डिफरेंट है। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं पॉइंट नंबर वन की, हम डिफाइन करेंगे व्हाट इज थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, यानी देहली आवृत्ति क्या होती है। तो ये रहा कि हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया कि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या होती है और इसको हम कट ऑफ फ्रीक्वेंसी भी बोलते हैं। ये क्या होती है, the frequency of incident radiation below which photo electric effect does not take place, है ना। ये वो इंसिडेंट रेडिएशन की आपतित किरण की वो, वह फ्रीक्वेंसी है, वह आवृत्ति है जिसके नीचे प्रकाश यानी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट या फिर जिसको बोल सकते हो प्रकाश विद्युत प्रभाव पॉसिबल नहीं होता है, और इसे हम न्यू नॉट के द्वारा डिनोट करते हैं। ये हो गया आपका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का डेफिनेशन। अब आता है इसका ग्राफ ड्रॉ करना है फोटो इलेक्ट्रिक करंट और एनोड पोटेंशियल के बीच में with same frequency but different intensity.
तो ये रहा ग्राफ, ये हमने ग्राफ ड्रॉ किसके किस बीच किया है, तो ग्राफ हमने ड्रॉ किया है एक फोटो इलेक्ट्रिक करंट के बीच में, और हमने ग्राफ किस बीच ड्रॉ किया है एक कलेक्टर प्लेट पोटेंशियल के बीच, मतलब एनोड पोटेंशियल के बीच में हमने ये दोनों ग्राफ यहाँ पर ड्रॉ, ड्रॉ किया है, ठीक है। यहाँ पर कुछ चीजें हैं जो आपको यहाँ पर चेंज कर लेनी है, वो याद रख लेना कि ये ऑर्डर है आपको दो ही ग्राफ बनाना ना, इसमें आपको लास्ट वाला ग्राफ नहीं बनाना है, आपको दो ही पूछा गया है। और ऊपर वाला I one हो जाएगा और नीचे का ये आई टू हो जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान देना कि यहाँ पर जो ऑर्डर होगा वो आपको कौन कौन बनाना है, ऊपर वाला I one है, नीचे का वो आई टू है, ठीक है। क्योंकि हमें क्वेश्चन में कहा गया था कि I one is greater than I two, तो I one ऊपर होगा और आई टू ग्राफ नीचे होगा। और जो लास्ट वाला ग्राफ है वो आपको यहाँ पर ड्रॉ नहीं करना, यानी इस लास्ट वाले को आप नहीं बनाएँगे, ठीक है। ये लास्ट वाला जो बनाया है इसको आपको नहीं बनाना है। तो ग्राफ याद रहेगा, ग्राफ का पैटर्न आपको याद रहेगा, आई थिंक आपको अच्छे से याद होना चाहिए, ठीक है। ये रहा हमारा रिटार्डिंग पोटेंशियल यानी एनोड पोटेंशियल और फोटो इलेक्ट्रिक करंट के बीच का ग्राफ, ठीक है। ये ग्राफ आपको ऐसे बनाकर आने हैं। तो ये क्वेश्चन आपका थ्री मार्क्स का है, तो आपको यहाँ टू मार्क्स मिल जाएगा आपको ग्राफ पे, और वन मार्क्स मिलेगा आपको थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी को डिफाइन करने पर, ठीक है। तो ये आपको इतना डिफाइन करके एग्जाम में आना है। ध्यान दोगे कि दोनों का जो निरोधी विभव होता है यानी जो स्टॉपिंग पोटेंशियल होता है वो सेम होगा, है ना। स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पर दोनों लाइट की फ्रीक्वेंसी, जो इंसिडेंट लाइट फ्रीक्वेंसी होती है, दोनों की फ्रीक्वेंसी क्या थी, सेम थी, इसलिए दोनों का क्या सेम होगा, दोनों का स्टॉपिंग पोटेंशियल यानी जिसको हम निरोधी विभव बोलते हैं वो सेम होता है। ये आपको ऐसे ग्राफ ड्रॉ करके एग्जाम में आने हैं। हो जाएगा क्वेश्चन, हो जाएगा आपसे। अब बात करते हैं हम अगले नंबर क्वेश्चन, यानी क्वेश्चन बात करते हैं हम थर्टीन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या रहा है, using Bohr's postulates the atomic model derive the expression for the radius of nth electron orbit, है ना। यानी एक इलेक्ट्रॉन जो nth ऑर्बिट में ट्रैवल कर रहा है उस ऑर्बिट का रेडियस कितना होगा, इसको हमें ज्ञात करना है, यानी हमें फाइंड आउट करना है रेडियस ऑफ बोर्स ऑर्बिट। तो हम जानते हैं फ्रॉम बोर्स, है ना, या ना फ्रॉम बोर्स पोस्टुलेट्स क्या था, है ना, बोर्स का एक पोस्टुलेट्स क्या था, नहीं बोर्स का एक लॉ क्या था, बोर्स का एक लॉ था, पोस्टुलेट था कि उसका जो एंगुलर मोमेंटम होता है वो किसके होता है, N H by two pi के इक्वल हो जाता है। तो दिस इंप्लाई सकते हो एम वी आर की वैल्यू किसकी होगी, वो N H by two pi के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ से क्या करते हैं, इस इक्वेशन यानी इक्वेशन नंबर हम बात करते हैं, ये लिख लिया इक्वेशन नंबर वन, तो फ्रॉम इक्वेशन वन से हम कह सकते हैं वी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वी की वैल्यू हो जाएगी N H by two pi M R, जहाँ पर एन क्या होगा, नंबर ऑफ ऑर्बिट के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पर एक हमने और क्या पढ़ा था, बोर्ड का एक और एक और पोस्टुलेट्स क्या था इसके बाद, इसके बाद उसका एक और पोस्टुलेट्स था, वो उन्होंने ये कहा था कि जो उनके बीच जो फोर्स लगता है, यानी उनके बीच जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है ना, जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है वो किसके इक्वल होता है, वो एम वी स्क्वायर यानी सेंट्रीपिटल फोर्स के इक्वल होता है। तो क्या करते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, K one by four pi epsilon naught, charge दोनों यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है तो Q इंटू Q, यानी यहाँ पर हमने E इंटू E दिया, E square divide by R square, ये हो जाएगा हमारा electrostatic force divide by M V square by R, तो M बाई आर हो गया और वी की वैल्यू मैंने ऊपर से पुट कर दी है। इनको रख के क्या करना है, आपको पूरा सॉल्व करना है। तो आर को पूरा सॉल्व करने पर वैल्यू जो आएगी वो कुछ इस तरह से आएगी और जो आर की वैल्यू आएगी फाइनल वैल्यू वो कितनी हो जाएगी, N square H square epsilon naught by pi M E square. ठीक है, ये आपको अच्छे तरीके से सॉल्व करना है, खुद से सारा को ना रटना नहीं है, समझ के सॉल्व करके देखना है कि क्या ये वैल्यू इसके इक्वल आती है कि नहीं। ठीक है, यही आपको थ्री मार्क्स में क्वेश्चन पूछा गया है क्योंकि इस क्वेश्चन में आपको टाइम लग जाएगा चीजों को कैलकुलेट करने में ना, सॉल्व करने में, इसलिए ये क्वेश्चन थ्री मार्क्स का पूछा गया है। तो हमें पता है यहाँ से, यानी आप लिख सकते हो कि बोर्ड्स है ना, तो यानी आप यहाँ से बोर्ड्स, बोर्ड्स के बारे में आप लिख सकते हो कि बोर्ड्स का जो लॉ था, यानी जो उसका जो नियम था उसके अकॉर्डिंग क्या था, एल की वैल्यू कितनी थी, N H by two pi थी। ठीक है, इसका अर्थात है कि यहाँ से एल की वैल्यू होती है एम वी आर की value N H by two pi. ठीक है, ये मैंने हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के भी यहाँ पर सब कुछ लिख दिया है। और क्या लिखना था, फिर इसके बाद हम कहते हैं कि हमें पता है कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है वो किसके इक्वल होता है, वो एफ ई की वैल्यू होती है, वो centripetal force M V square by R के इक्वल होती है। फिर मैंने वी के लिए पुट कर दिया यहाँ पर और हमारा जो आर का फाइनल आंसर कितना आएगा, जो एक्सप्रेशन आएगा वो हो जाएगा N square H square by epsilon naught divide by pi M E square. ठीक है, ये आपको वहां पर सॉल्व करके आना है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की। क्वेश्चन 14 कह रहा है कि with the help of circuit diagram distinguish between forward biasing and reverse biasing of a PN junction diode, है ना। आपको फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस के लिए एक पीएन जंक्शन डायोड का सर्किट डायग्राम ड्रॉ करना है, ये आपका फर्स्ट पार्ट है। और सेकंड पार्ट कर रहा है कि draw the V I characteristics graph for the PN junction, यानी वोल्टेज और करंट के बीच में आपको ग्राफ ड्रॉ करना है, किसके लिए, एक फॉरवर्ड बायस के लिए और एक रिवर्स बायस दोनों के लिए, यानी अग्रदिशक बायस और पश्च दिशक बायस दोनों के लिए। तो पहले हमें क्या करना है, अग्रदिशक बायसिंग तथा यानी फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायसिंग के बीच आपको क्या करना है, एक सर्किट डायग्राम के बीच ड्रॉ करके दोनों में डिस्टिंग्विश करना है। तो ये हो गया हमारा, ये हो गया हमारा फॉरवर्ड बायस, है ना। फॉरवर्ड बायस में क्या होता है, तो देखो हमें ध्यान देना, यहाँ पर आपको सिर्फ पूछा नहीं क्या होता है, आपसे पूछा है कि डायग्राम बनाने, तो बहुत ज्यादा लिखने की कोई खास जरूरत यहाँ पर नहीं है क्योंकि ये आपका क्वेश्चन सिर्फ थ्री मार्क्स में है। तो फॉरवर्ड बायस में क्या होता है, फॉरवर्ड बायस में ध्यान देना कि जो पी साइड होता है, है ना, ध्यान देना कि यहाँ पर जो पी साइड होता है वो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा होता है और जो एन साइड होता है हमारा पी जंक्शन का वो बैटरी के एन के नेगेटिव साइड से जुड़ा होता है, इसे बोलते हैं फॉरवर्ड बायस। ठीक है, रिवर्स बायस क्या होता है, तो रिवर्स बायस में जस्ट उल्टा होता है कि जो बैटरी का जो पी साइड होगा, यानी जो पीएन जंक्शन का जो पी साइड होगा वो बैटरी के नेगेटिव साइड से, और पीएन जंक्शन का जो एन साइड होगा वो बैटरी के पॉजिटिव साइड से जुड़ा होता है, जस्ट उल्टा होता है। इसे क्या बोलते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं रिवर्स बायस, जिसे बोलते हैं पार्श्व दिशक बायस भी बोलते हैं।
ठीक है, तो डायग्राम तो खैर दोनों सेम रहता है, चाहे इंग्लिश मीडियम हो चाहे हिंदी मीडियम हो, दोनों के लिए सेम रहता है डायग्राम। तो ये आपको डायग्राम बना के आना है, ये हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर वन का आंसर यहाँ से कंप्लीट होता है। क्वेश्चन टू करा है draw V I characteristics graph of PN junction diode. तो ग्राफ क्या होगा दोनों का, तो ये होता है ग्राफ आपका फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस का, ये आपका हो गया ग्राफ। ठीक है, ग्राफ का कैसे ये वेरी करता है, तो देखो ये हो गया हमारा फॉरवर्ड बायस का, तो फॉरवर्ड बायस का ग्राफ है वो कुछ इस टाइप से चलता है। ठीक है, और रिवर्स बायस का जो ग्राफ है वो कुछ इस टाइप से चलता है। ठीक है, दोनों याद रखना, यहाँ पर याद रखना कि जो ऑर्डर होगा करंट का, करंट के लिए याद रखना कि जब रिवर्स बायस बनाओगे तो वहां पर आप माइक्रो एम्पियर लिखोगे। ठीक है, और जब आप बनाओगे फॉरवर्ड बायस में तो करंट की वैल्यू कितनी लिखोगे, मिली एम्पियर में। ये इस टाइप से करोगे तो आपका यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर आपका हो गया दोनों सर्किट डायग्राम। तो इसमें ए पार्ट और बी पार्ट हमसे पूछा था कि फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस के बीच में आपको बनाना था, तो पहला पार्ट हो गया, ये हो गया हमारा फॉरवर्ड बायस का हो गया, दूसरा हो गया हमारा ये रिवर्स बायस का बन जाता है। ठीक है, बात करते हैं हम सेक्शन नंबर टू की बात करते हैं। सेक्शन नंबर टू में आपको क्या करना है, सेक्शन नंबर सी की बात करते हैं ना, हम बात करते हैं सेक्शन नंबर सी की। सेक्शन सी में भी क्या करना है, आपको कोई तीन क्वेश्चन ही सॉल्व करने हैं और हर क्वेश्चन के लिए आपको पांच मार्क्स दिए जाएंगे, यानी पांच में से कोई तीन क्वेश्चन ही आपको यहाँ पर सॉल्व करने हैं। पहला क्वेश्चन आता है, वो कहता है कि state Gauss law in electrostatics, है ना, कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में गॉस लॉ क्या होता है, इसको आपको डिफाइन कीजिए और इसके यूज करके आपको क्या करना है, एक ड्राइव करना expression for the electric field due to an uniformly charge infinite plane sheet. एक इनफाइनाइट प्लेन शीट है, है ना, जिसपे चार्ज लगा हुआ है, बताओ उसके सामने कुछ डिस्टेंस पर कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू होती है, ये आपको कैलकुलेट करना है यूजिंग गॉस लॉ। ये अब तक दो तीन साल पहले, ये दो साल से क्वेश्चन नहीं आ रहा था क्योंकि ये दो साल, दो साल से ये सिलेबस में नहीं था। इस बार फिर से सिलेबस फुल सिलेबस में आ गया है, तो ये क्वेश्चन फिर से आपके देखने को यहाँ पर मिलता है। तो क्या करते हैं, सबसे पहले हम डिफाइन करते हैं क्या है गॉस लॉ। तो मैं सबसे पहले डिफाइन कर रहा हूँ इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए, फिर मैं हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए भी मैं नेक्स्ट स्लाइड में बताता हूँ क्या करना है उनके लिए। तो पहले बात करते हैं गॉस, गॉस थ्योरम होता क्या है। तो क्या बोलते हैं the total flux linked with a close surface is one by epsilon naught times, है ना, जो टोटल फ्लक्स लिंक होगा वो किसके इक्वल होगा, किसी क्लोज सरफेस को, वो one by epsilon naught times होता है to the charge enclose by the close surface, जिसको हम लोग गॉसियन सरफेस बोलते हैं। और उसका ये हो जाता है आपका फॉर्मूला। ठीक है, तो ये आपको पूरा लिखना, ये हो गया आपका गॉस थ्योरम यहाँ से कंप्लीट हो जाता है। अब बात आता है इसका प्रूफ करना है ना, एक इन्फिनाइट सीट के लिए आपको प्रूफ करना है, तो हमें एक प्रूफ करना है किसके लिए, प्रूफ का पार्ट है। ठीक है, तो किसके लिए, एक infinite plane sheet of charge के लिए फाइंड करना है। तो infinite plane sheet of charge के लिए, तो infinite plane sheet of charge के लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको एक बना लेना है यहाँ पर डायग्राम, जो मैंने यहाँ पर डायग्राम बनाया है नजर आ रहा है, कह रहा है यहाँ पर जो हमने डायग्राम बनाया है इसकी जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है वो कितनी है, वो सिग्मा है। क्या होता है सरफेस चार्ज डेंसिटी कितनी होती है, सरफेस चार्ज डेंसिटी को बोलते हैं चार्ज पर यूनिट एरिया, है ना। चार्ज पर यूनिट एरिया को क्या बोलते हैं हम लोग, सरफेस चार्ज डेंसिटी बोलते हैं, जिसको मैंने यहाँ पर सिग्मा से आपको डिनोट किया हुआ दिखाया हुआ है, ठीक है। तो कहता है कि consider the case of a plane sheet of charge having charge density sigma, है ना। इसको चार्ज डेंसिटी यहाँ पर मैं डिनोट कर दे रहा हूँ सिग्मा से, इसको मैंने सिग्मा से डिनोट कर दिया, ठीक है। टू कैलकुलेट द ई, यानी to, to calculate electric field E at a point P, है ना, एक पॉइंट पी पर क्लोज टू इट, है ना, इसके एक पी पॉइंट पर हमें क्या करना है, हमें इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट करनी है। तो वो पी पॉइंट हम ले सपोज लेते हैं, ये पी पॉइंट मैंने यहाँ पर चूज कर लिया, ये पी पॉइंट यहाँ पर है, मुझे इस पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड आउट करनी है, कितना होगा। तो कहते हैं कि, कि कंसीडर ए, हम क्या करते हैं, कंसीडर करते हैं एक Gaussian surface in the form of pile box, है ना। पाइल बॉक्स क्या होता है, ये आपको नजर आ रहा होगा एक सिलेंडर, है ना, ये सिलेंडर नजर आ रहा है, इसी को बोलते हैं पाइल बॉक्स, है ना। तो एक पाइल बॉक्स टाइप का हमने एक गॉसियन सरफेस क्या कर लिया, एक एज्यूम कर लिया। इस गॉसियन सरफेस के अंदर क्या होगा कि आप देखोगे कि यहाँ पर कुछ चार्ज जो इंक्लोज हो गया, ये जो मैंने ब्लू कलर से बना रहा हूँ, यहाँ पर कोई चार्ज इंक्लोज हो जा रहा है। तो कहता है कि the charge enclose by the Gaussian surface is sigma S, है ना। अगर इसका एरिया कितना है, अगर इसका एरिया अगर एस है, ये छोटा एरिया अगर मान लो अगर एस है, ठीक, तो इसमें कितना चार्ज इंक्लोज हो जाएगा, तो सिग्मा इंटू एस, ये इतना चार्ज हो गया, इंक्लोज हो गया। And the flux linkage with the pile box क्या हो जाएगा, तो देखो जो अब आपने अगर पढ़ा है ई डॉट डी एस, अगर आप E dot D S use करोगे तो यहाँ पर देखोगे पहले कि इलेक्ट्रिक फील्ड और जो एरिया का वेक्टर एन दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो और इसका एरिया कितना है, इसका एरिया एस है, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा ई डॉट डी एस, है ना। ऊपर देखो ब्रैकेट में मैं यहाँ पर लाया गॉस थ्योरम का जो मैंने यहाँ पर लिखा है formula E dot D S, तो कितना हो जाएगा वो ई इंटू एस हो जाएगा, ठीक। और उसके बात करते हैं हमारा जो मिडिल पॉइंट है, मिडिल पॉइंट बात करते हैं ये जो इसका कर्व सरफेस है, ये मैंने रेड कलर से बनाया ना, इस सरफेस के चलते कितना हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगी जीरो। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो, जो फ्लक्स ये जीरो इसलिए हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड और यानी जो सरफेस है और जो हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड है दोनों के बीच में एंगल कितना हो जाएगा 90 डिग्री, इसलिए वैल्यू कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है। और लास्ट में जो पॉइंट बचता है यहाँ भी देखोगे कि इसके लेफ्ट साइड में इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर दोनों क्या है, दोनों सेम डायरेक्शन में, तो इसके चलते भी कितना हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड ई एस हो जाएगा। तो टोटल जो फ्लक्स कितना हो जाएगा वो टू इंटू ई एस हो जाएगा टोटल फ्लक्स। तो हम क्या जानते हैं फ्रॉम गॉस थ्योरम से, हम क्या जानते हैं, गॉस थ्योरम से हम जानते हैं सिग्मा इक्वल टू क्या होता है one by epsilon naught into Q, ठीक है। टोटल फ्लक्स कितना आ गया, टोटल फ्लक्स अभी ऊपर देखो हमने कैलकुलेट किया वो टू इंटू ई एस आ गया equal to one by epsilon naught हो जाएगा। और चार्ज कितना आया था, चार्ज इंक्लूड कितना हुआ था, चार्ज इंक्लूड हुआ था सिग्मा एस, है ना, ये हुआ था हमारे पास चार्ज इंक्लूड हुआ, सिग्मा इंटू एस हो गया था चार्ज इंक्लोज, तो हमने सिग्मा इंटू एस कर दिया। यहाँ देखोगे एस से एस का टर्म कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ से इक्वल कितनी हो जाएगी sigma by two epsilon naught, और ये हो जाता है हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड का formula due to a infinite plane sheet of charge के चलते, ठीक है। बात समझ आ गया। यही चीज आप एक बार जो हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स है वो डायग्राम यहीं से बनाओगे ना, डायग्राम आप यहीं से कॉपी कर लेना, बाकी जो आपको समझना है वो समझने के लिए मैंने यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ है सेम चीज, ठीक है। यहाँ पर कि मैंने कौन कौन सा एरिया लिया हुआ है वो आपको पिछले वाले डायग्राम को देखकर आप समझ जाओगे, ठीक है, कि ये हमारा एरिया एस था और जो मैंने यहाँ पर कितना एरिया हमने लिया था, है ना, एक, एक हम गॉसियन सरफेस की कल्पना कर रहे थे कि एक गॉसियन सरफेस है जिसका एरिया एस, जिसका एरिया एस है, और ये जो चार्ज शीट है उस पर सरफेस चार्ज डेंसिटी वो कितनी है, सरफेस चार्ज डेंसिटी कितनी है, वो सिग्मा एस है। तो इस टाइप से आप वहाँ पर अपने समझ के लिख सकते हो। गॉस थ्योरम क्या होता है, गॉस थ्योरम भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा लिखा हुआ, ठीक है। डायग्राम बना के आओगे तभी यहाँ पर फाइव में से फाइव मार्क्स मिलेंगे, टू मार्क्स मिल जाएगा आपके गॉस थ्योरम को लिखने के लिए और थ्री मार्क्स मिल जाएगा आपको इस पूरे डेरिवेशन के लिए। तो ये हो जाएगा आपका प्रूफ का पार्ट यहाँ पर हो गया। चलो तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात करते हैं। कह रहा है state the principle of potentiometer, यानी पोटेंशियोमीटर किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है आपको वो सिद्धांत बताना है। और कह रहा है कि describe briefly with the help of circuit diagram how this device is used to compare EMF of two cell, यानी आपको एक सर्किट डायग्राम के हेल्प से आपको ये समझाना है कि कैसे हम इसका उपयोग दो सेल के ईएमएफ को कंपेयर करने में कर सकते हैं, यानी दो ईएमएफ के सेल का, यानी दो सेल के ईएमएफ को तुलना करने के लिए हम इसका उपयोग कर सकते हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले क्या है पोटेंशियोमीटर, इसका प्रिंसिपल क्या है। तो सबसे पहले बात करेंगे इसका प्रिंसिपल क्या है। तो the basic principle of potentiometer is that, है ना, इनके बीच का जो बेसिक प्रिंसिपल क्या है, तो basic principle of potentiometer is that that potential drop across any section of the wire, यानी किसी वायर में कितना पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है वो पोटेंशियल हम कैसे निकालेंगे, इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, किसके प्रोपोर्शनल होगा, to the length of the wire, यानी उसमें उसकी वायर की लेंथ कितनी है, उस वायर जितना वायर का लेंथ होगा उतना ही ज्यादा पोटेंशियल ड्रॉप होगा। प्रोवाइडेड, लेकिन आपको साथ में ये दिया होना होना चाहिए कि वायर है वो यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन का होना चाहिए, यानी जो हम वायर यूज करेंगे उसका एरिया होगा, यानी उसकी जो मोटाई होगी वो एक समान की मोटाई होनी चाहिए, और उसमें एक यूनिफॉर्म करंट भी फ्लो करना चाहिए। क्या उसमें एक यूनिफॉर्म करंट फ्लो करना चाहिए, ऐसा नहीं कि करंट घट रहा हो बढ़ रहा हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। बात करते हैं इसका प्रूफ, इसका प्रूफ क्या होगा, तो comparison of two EMF of cell. तो बात करते हैं प्लग इन वन एंड टू, है ना। कहता कहता है सबसे पहले ध्यान दो यहाँ पर देखना कि ये हमारा हो जाएगा सर्किट डायग्राम, ये तो मैंने सर्किट डायग्राम बना दिया। तो कह रहा है कि पहले हम क्या करते हैं वन और टू को पहले ज्वाइंट कर देते हैं, है ना, और उसमें जो वन और टू को जब ज्वाइंट करते हैं उसमें जॉकी की पोजीशन कहाँ होती है, वो जे पे होती है। तो हमने ये पॉइंट जो हमारा जे हो गया, ये हो गया फर्स्ट पोजीशन हो गई जे की, जब हमने वन और टू को कनेक्ट किया है। उसमें क्या होगा, उसमें ए से लेकर जे तक का जो डिस्टेंस होगा, है ना, वो लेंथ मान लो कितना है, ये लेंथ मान लो अगर हो जाती है हमारी अगर एल वन हो जाती है, लेंथ कितनी है, यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ है वो अगर जे तक की डिस्टेंस अगर मान लो एल वन है, तो इसके बीच पोटेंशियल कितना ड्रॉप होगा, तो अगर बैलेंसिंग लेंथ अगर एल वन है तो उसमें जो पोटेंशियल होगा ई, वो कितना होगा, वो equal to X into L one. X क्या है, एक्स एक कांस्टेंट है, सिंपल से याद रखना, एक्स एक कांस्टेंट है, है ना, क्योंकि मैंने कहा था जो पोटेंशियल ड्रॉप होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ होता है। तो यहाँ पर जो पोटेंशियल ड्रॉप मान लो अगर ई वन हो रहा है तो ई वन किसके इक्वल होगा, वो एक्स इंटू एल वन के हो जाएगा, जहां पर एक्स आपका कांस्टेंट है। सिमिलरली बात करते हैं कि अब हम क्या करते हैं, उसके बाद हम वन और टू को हटा देते हैं और टू और थ्री को ज्वाइन कर देते हैं, है ना। जब हम टू और थ्री को ज्वाइन करेंगे तो उसमें अब ये बैलेंस लेंथ कितनी हो जाती है, ये लेंथ ए से लेकर जे डैश हो जाती है और ये लेंथ हो जाती है मान लो अगर एल टू हो जाती है डिस्टेंस।
है ना, ये लेंथ कितना होता है, एल टू हो जाता है। तो जैसे प्लग इन करोगे टू और थ्री को हम ज्वाइंट करते हैं तो जॉकी की पोजीशन कहाँ हो जाती है, वो जे डैश पे हो जाती है, और इस केस में balancing length A J dash की कितनी हो जाती है, वो एल टू हो जाती है, लेंथ एल टू हो जाती है। इस केस में ईएमएफ कितनी हो जाएगी, ई टू की वैल्यू हो जाएगी वो एक्स इंटू एल टू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैंने कहा था कि जो पोटेंशियल ड्रॉप होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लेंथ के होता है। तो इक्वेशन नंबर मिल गया हमारे पास वन मिल गया और इक्वेशन मिल गया हमारे यहाँ पास टू। अब दोनों इक्वेशन क्या करते हैं, डिवाइड कर लेते हैं। तो E one by E two करने पर क्या आ जाएगा, L one by L two, और इस प्रकार से हम कंपेयर कर सकते हैं ईएमएफ, यानी जिसका लेंथ ज्यादा होगा उसका ईएमएफ भी ज्यादा होगा। ये हो गया पोटेंशियोमीटर का सर्किट डायग्राम और उसका पूरा प्रिंसिपल। ठीक है, हिंदी मीडियम क्वेश्चन देखो, उनके लिए भी सेम चीज मैंने बताया है कि पोटेंशियोमीटर एक का मूल सिद्धांत यह है कि किसी तार के किसी भी खंड पर संभावित गिरावट, यानी संभावित गिरावट नहीं, इसको बोलते हैं संभावित विभव, यानी उस पर जो विभव होगा, है ना, जितना विभव होगा वो तार की लंबाई के सीधे अनुपातिक होगी, बशर्ते कि तार एक समान क्रॉस सेक्शन का हो, है ना, और तार के माध्यम से एक समान धारा द्वारा प्रवाहित हो। यानी जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ हो जाएगा। कैसे हम करते हैं, तो मैंने कहा सिंपल सी कि जब पहले मान लो हमने E1 और E2 को ज्वाइन किया है ना, केवल हमने A1 और E2 को वन को टू से ज्वाइन किया है कुंजी को, तो क्या होगा, उसमें जो बैलेंसिंग लेंथ है वो AJ हो जाएगा और ये लेंथ कितना हो गया हमारा L1 हो गया। ठीक, इस स्थिति में AJ की लेंथ हो जाएगी वो L1 हो जाएगी और इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल E1 होगा, है ना, ये जो E1 होगा उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी x इंटू एल वन, जहां पर एक x क्या है, एक नियतांक है, मतलब एक कांस्टेंट है। ठीक, अब क्या करते हैं, तो यहां पर E1 के लिए हो जाएगी x इंटू एल वन, ये हो जाएगा हमारा इक्वेशन नंबर वन। अब क्या करते हैं, कुंजी टू और थ्री को हम यहाँ पर ज्वाइन कर देते हैं। तो जैसे मैंने कुंजी टू और थ्री को ज्वाइन कर दिया तो उसमें जो बैलेंसिंग लेंथ हो जाती है वो मान लो हमारा जे डैश पहुंच जाता है और इस केस में जो बैलेंसिंग लेंथ होती है वो एल टू हो जाती है। ठीक, तो इस स्थिति में जो संतुलन की लंबाई वो कितनी हो जाएगी, ए जेड की वैल्यू, ए जेड डैश की वैल्यू एल टू हो जाएगी। तो अर्थात ई टू को हम क्या लिख पाएंगे, एक्स इंटू एल टू। ठीक है, मैंने कहा अभी एक्स क्या है यहाँ पर एक नियतांक है। तो अब दोनों इक्वेशन को हम डिवाइड करते हैं तो E one by E two के लिए कितनी हो जाएगी, L one by L two, और इस प्रकार से हम दोनों के, दोनों सेल के ईएमएफ को हम यहाँ पर कंपेयर कर सकते हैं, यानी उसमें हम तुलना कर सकते हैं। जिसका लंबाई ज्यादा होगा उसका ईएमएफ भी ज्यादा होगा। आते क्वेश्चन नंबर 17 की लिख रहा है, derive the expression for force per unit length between two long straight parallel current carrying wire, और उसके बाद डिफाइन करो वन एम्पियर को डिफाइन करना है। तो कह रहा है अगर दो वायर हैं, पैरेलल वायर हैं, दोनों में करंट फ्लो कर रहा है, तो बताओ उनके बीच फोर्स पर यूनिट लेंथ की कितनी वैल्यू होगी, इसका आपको डेरिवेशन करना है। याद रखना आपको डेरिवेशन यहाँ पर आया हुआ पूछा, और उसके बाद आपको वन एम्पियर को परिभाषित भी करना है। ठीक है, तो फिर से बताता हूं, मैं दोनों मीडियम के लिए मैं कराऊंगा, इंग्लिश हिंदी दोनों में है, तो दोनों ध्यान से देखेंगे एक एक करके।
बात करते हैं हम पहले मीडियम में बात करते हैं कि ये मान लो मैंने यहाँ पर ले लिया, दो वायर ले लिया, एक वायर की आ, में करंट I one flow कर रहा है, दूसरे करंट में करंट I to flow कर रहा है, और इन दोनों करंट के बीच डिस्टेंस कितना है, डी है, है ना। दोनों कैसे वायर है, पैरेलल वायर है। तो कहते हैं let two infinite long wire parallel conductor separated by distance D carrying current I one और आई टू, दोनों में करंट कितना फ्लो कर रहा है, I one and I two flow कर रहा है। तो magnetic field at point on conductor two due to current I one, तो हमें पता है कि इनफाइनाइट करंट कैरिंग वायर के चलते डी डिस्टेंस पर मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कितनी होती है, आप सभी को पता है फॉर्मूला क्या होता है इनफाइनाइट वायर के चलते डी डिस्टेंस पर फॉर्मूला होता है म्यू नॉट, हम किसके चलते निकाल रहे हैं, I one current के चलते निकाल रहे हैं। ये जो I one है ना करंट पहला वाला वायर, इसके चलते डी डिस्टेंस पर कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा। तो मान लो हम ये पॉइंट पी, इस पी पॉइंट की बात कर रहे हैं कि इस पी पॉइंट पर कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा, इस पी पॉइंट पर, तो डिस्टेंस यहाँ पर कितना है, डी है, तो फॉर्मूला कितना हो जाएगा, mu naught I one by two pi D, ठीक। अब कहते हैं कि हम एक स्मॉल एलिमेंट ले लेते हैं, ये सेकंड वाले करंट का डीएल, ठीक है। तो कहते हैं लेट एक small element of length DL on each conductor, है ना, दोनों के लिए दोनों में इक्वल फोर्स लगता है ना, दोनों पे इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगता है, ये ध्यान देना। तो मान लो मैंने सेकंड वायर पर कितना ले लिया, डीएल लेंथ ले लिया, तो इस हमें पता है कि फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, आई है ना, I D L cross B का फॉर्मूला होता है, यानी B into L into L का होता है हमारा मैग्नेटिक फोर्स का फॉर्मूला होता है। किस पर, जब भी किसी मैग्नेटिक फील्ड में अगर कोई करंट कैरिंग वायर फ्लो हो रहा हो, है ना, तो उस वायर पर कितना फोर्स लगेगा, उसका फॉर्मूला क्या होता है, डीएफ का फॉर्मूला होता है मैग्नेटिक फील्ड बी वन, है ना, लिखना B one into I one, इसको आई टू कर लो ना, B one into I two into D L. तो यहां से हम चीजों को अगर सॉल्व करें तो यहां पर ये वैल्यू हो जाएगी हमारी, तो यहां पर थोड़ा सा करेक्ट कर लेना, तो ये हो जाएगा हमारा फॉर्मूला, यहां से सॉल्व करने पर हो जाएगा ये हमारा बी वन के लिए कितने आ गए थे, mu naught I one by two pi D into I two into D L. तो यहां से D F one one two के लिए कितनी हो जाएगी, आप डी एल को इधर ले आओ, डी, तो D F one two divide by D L के लिए कितनी हो जाएगी, mu naught I one I two by two pi D. यही तो फॉर्मूला होता है। और याद रखना अगर दोनों में अगर सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो होगा तो क्या होगा, दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, याद रखना दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। और अगर दोनों में वायर अगर उल्टी दिशा में बहे तब क्या होता है, दोनों में रिपल्सन होता है, ठीक है, ये बात आपको याद रखना है। तो फर्स्ट पार्ट हो गया। अब हमसे कहता है कि बताओ एम्पियर को डिफाइन करना है ना, एम्पियर को आप कैसे डिफाइन करोगे यहाँ पर। तो हमें जो एम्पियर को डिफाइन करना था वो डिफाइन कैसे करते हैं, एम्पियर का डेफिनेशन क्या होता है। तो ampere is the current, ampere एक वो करंट है which when passes through each of the two parallel infinite long straight conductor, यानी ये एम्पियर वन, वन एम्पियर वो करंट है जो दोनों में से करंट जो फ्लो होगा उस वैल्यू के इक्वल होगा जब दोनों, ना, जब दोनों स्ट्रेट कंडक्टर फ्री स्पेस में रखे हो और उनके बीच का डिस्टेंस कितना हो जाए, वन मीटर हो जाए। और उसमें वो कितना फोर्स एक दूसरे पर लगाएं, उसमें एक दूसरे पर दोनों two into ten to power minus seven newton per metre का फोर्स लगाएं, है ना। तो उसमें जो यानी जब दो वायर को वन मीटर डिस्टेंस पे रखा जाएगा और उसमें अगर दोनों के बीच में Two into ten to power minus seven newton metre का अगर फोर्स लग रहा होगा तो उसमें दोनों वायर से जो करंट फ्लो हो रही होगी उसे हम वन एम्पियर बोलेंगे। बात समझ आ गई? चलो बात करते हैं अब हिंदी हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स वाले भी थोड़ा ध्यान दे दो, यहाँ पर आपको क्या करना है। तो जो मैंने वहाँ पर समझाया है सेम चीज आपको यहाँ भी समझना है, ठीक है। यहाँ भी कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों का दोनों यहाँ पर आपको सेम चीज है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा नोट डाउन अच्छे से कर लेना कि बी वन हो जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा, है ना, यानी आई वन और आई टू धाराओं को ले जाने वाली दो अस, अ, असीम रूप से लंबे समांतर चालक को डी डिस्टेंस पर दूरी पर रखा गया है। तो पहले जो वायर है उसमें आई वन करंट फ्लो कर रहा है, तो उसके चलते दूसरे चालक पर डी डिस्टेंस पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगा उसका फॉर्मूला क्या होगा, B one equal to mu naught I one two pi D. अब कह रहा है प्रत्येक चालक पर अगर डी एल की लंबाई अगर हम ले लें, है ना, प्रत्येक चालक पर अगर हम डी एल लंबाई ले लें तो कह रहा है कि इस छोटे वाले किसी पॉइंट पी पर जो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू होगी, यानी जो मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू होगी वो कितना इक्वल होगा, B one into I two into D L, ठीक है। अब बी वन के लिए कितने आई ऊपर से लिख लो, mu naught I one into two pi D, वो मैंने ब्रैकेट में लिख लिया, into I two into D L. अब डी एल को ले जाओ अगर आप इधर D F, D F one two के नीचे ले जाओ तो D F one two divide by D L की वैल्यू हो जाएगी mu naught I one I two divide by two pi D. यही है एक्सप्रेशन आपका फोर्स पर यूनिट लेंथ का, ठीक है, जब दो वायर के बीच में लगता है। फिर मैंने कहा कि अगर दोनों वायर में सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो होगा तो दोनों एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, है ना, क्या करते हैं, एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, तो एक दूसरे के सामने आएँगे। जब यही दोनों वायर में अगर करंट का डायरेक्शन अगर ऑपोजिट हो जाए तो क्या करेंगे, वो प्रतिकर्षित करेंगे, मतलब एक दूसरे से दूर भागेंगे। ये आपको एमसीक्यू में अक्सर पूछा जाता है। अब वन एम्पियर को डिफाइन कैसे करोगे, तो वन एम्पियर की परिभाषा क्या होती है कि वन एम्पियर वह धारा है जो एक दूसरे से वन मीटर की दूरी पर मुक्त स्थान में रखे हो और दो समानांतर अनंत लंबे सीधे कंडक्टरों में, में प्रत्येक के माध्यम से पारित होने वाली वह धारा है, जब उनके बीच कितने का बल उत्पन्न होता हो, जब उनके बीच two into ten to the power minus seven newton per metre का बल उत्पन्न होता हो, उस समय दोनों वायर्स में से जो करंट फ्लो करती है उसे हम वन एम्पियर बोलते हैं। ये आपका पूरा का पूरा फाइव मार्क्स का क्वेश्चन हो गया, ये इतना आपको आंसर लिख के आना है, ठीक है, देख के समझ के अपने शब्दों में। बाकी आपने पढ़ा ही है, आपने जहाँ से क्वेश्चन पढ़ा होगा आपको अपना नोट्स तो पता ही होगा अच्छे से। बात अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन में कह रहा है write the function of a transformer, यानी एक ट्रांसफार्मर का कैसा फंक्शन होता है, वो कैसे कार्य करता है, इसके बारे में आपको बताना है। फिर कह रहा है कि states its principle of working, यानी ये कैसे, इसका कार्य सिद्धांत क्या है, ये कैसे वर्क करता है, ये आपको बताना है विद द हेल्प ऑफ एक सर्किट डायग्राम के थ्रू। और फिर आपको इसमें करना है, मेंशन करना है various type of energy losses in this device, ठीक है। ये फर्स्ट पार्ट होगा। सेकंड पार्ट में हम बात करेंगे जिसमें हमको वेरियस चीजें फाइंड आउट करनी है, जैसे कि हमें एक प्राइमरी कॉइल गिवन है आइडियल ट्रांसफार्मर का। देखो ट्रांसफार्मर कैसा है, देखो वो स्टेप अप ट्रांसफार्मर के बारे में बात कर रहा है, जिसके प्राइमरी कॉइल में टर्न्स कितने हैं, हंड्रेड टर्न्स हैं, और जो ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो है वो कितना है, हंड्रेड का है।
कह रहा अगर उसमें इनपुट वोल्टेज यानी अगर प्राइमरी में वोल्टेज 220 वोल्ट है तो बताओ आउटपुट का वोल्टेज कितना होगा। और बहुत कुछ हमें फाइंड आउट करने का है। हमें वहां पर पावर गिवन है, है ना, कि सर्किट में कितना पावर है, उस पावर में पावर हमें गिवन है 1100 वाट का पावर है। तो हमसे पूछा है डिफरेंट डिफरेंट चीजें, हम वो बात करेंगे बाद में। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर कि ट्रांसफार्मर क्या होता है। तो इट इज ए डिवाइस, है ना, विच राइज और lower the voltage in AC circuit through mutual induction, है ना। तो क्या करता है कि ट्रांसफार्मर एक ऐसा डिवाइस है जो वोल्टेज को घटाता है या बढ़ाता है, किसके थ्रू, म्यूचुअल इंडक्शन के थ्रू। यानी यह एक उपकरण है जो पारस्परिक प्रेरण के माध्यम से एसी सर्किट में वोल्टेज को बढ़ाता या घटाता है। बात करते हैं इसका सिद्धांत क्या है, प्रिंसिपल क्या है। तो प्रिंसिपल के बारे में बात करें तो its working principle is based on the mutual induction, that is whenever there is a change in flux in primary coil there is an EMF is induced in the secondary coil. यानी जैसे ही अगर एक कॉइल में, अगर प्राइमरी कॉइल में जैसे ही फ्लक्स चेंज होगा तो दूसरे वाले कॉइल में क्या होगा, दूसरे कॉइल में भी फ्लक्स चेंज होगा और इस प्रकार दूसरे कॉइल में एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा। यानी इसका जो कार्य सिद्धांत है वो पारस्परिक प्रेरण पर आधारित है। यानी जब भी प्राइमरी कॉइल में फ्लक्स और सेकेंडरी कॉइल में प्रेरित विद्युत वाहन बल में परिवर्तन होता है, यानी जैसे ही प्राइमरी कॉइल में फ्लक्स चेंज होगा वैसे सेकेंडरी कॉइल में एक प्रेरित विद्युत प्रवाहन बल परिवर्तित में परिवर्तित हो जाएगा। कह रहा था हमसे बताओ कि इसमें मेंशन करना है ना, आपको सिर्फ लिखना है कि इसमें कौन कौन सी हानियां होती है, तब फिर कोई दो तीन पॉइंट लिख सकते हैं। जैसे लॉसेस इन ट्रांसफार्मर की बात करें, यानी ट्रांसफार्मर की हानियां क्या क्या होती है वो दिखा लें। तो इसमें होता है कॉपर और जूल हीट लॉस, यानी इसमें जब वो, जब ट्रांसफार्मर यूज करते हैं तो हीट होता है, हीट होता है तो उससे क्या होता है, उसमें हीट के फॉर्म में एनर्जी का लॉस होता है। और उसमें जो कॉपर वायर होते हैं ना, वो कॉपर वायर की भी लॉस होती है टाइम के साथ। ठीक है, बात करते हैं फ्लक्स में रिसाव की हानियां, जिसको बोलते हैं फ्लक्स लीकेज लॉसेस। यानी जब प्राइमरी क्रॉस से जितना मैग्नेटिक फ्लक्स लाइंस निकलती हैं वो सारी की सारी सेकेंडरी कॉइल से क्रॉस नहीं करती हैं, कुछ कुछ लीक भी कर जाती हैं, तो इससे भी क्या होता है, हमारा फ्लक्स का लॉस होता है। बात करते हैं एडी करंट लॉसेस, है ना, जब भी करंट इस टाइप से फ्लो हो रहा होगा तो हमारा जो ट्रांसफार्मर का आयरन कोर होगा, देखो यहाँ पर डायग्राम दिखाई आयरन कोर, इस आयरन कोर में क्या होता है, एक करंट फ्लो करना स्टार्ट किया जाता है जिसको हम एडी करंट फ्लो करते हैं। और एडी करंट के चलते क्या होगा, एडी करंट के चलते ही हमारा ट्रांसफार्मर हीट होना स्टार्ट हो जाता है। ठीक, बात करता है यहाँ पर कि हमें इसका सर्किट डायग्राम बनाना था, तो ये आपको सर्किट डायग्राम पूरा का पूरा बनाकर आना पड़ेगा इस टाइप से। ठीक है, हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, हम इस इसे बोलते हैं हम लोग प्राइमरी कॉइल बोलते हैं। ठीक है, इसे हम बोलते हैं प्राइमरी कॉइल बोलते हैं, जिधर से हम वोल्टेज अप्लाई करते हैं, और दूसरे साइड को हम लोग बोलते हैं सेकेंडरी कॉइल। ठीक है, हम बोलते हैं इसे हम सेकेंडरी कॉइल बोलते हैं। तो प्राइमरी से हम वोल्टेज सोर्स अप्लाई करते हैं और दूसरे साइड से हमें आउटपुट वोल्टेज या करंट हमें मिलता है। ठीक है, बात करते हैं हम इसमें न्यूमेरिकल्स पे बात करते हैं। तो न्यूमेरिकल में कहा था, देखो सबसे पहले क्या क्या गिवन था मैं आपको बता दूं वहां पर। तो हमसे सबसे पहले वहां पर न्यूमेरिकल में जो कहा था क्वेश्चन में वो गिवन था कि हमें एक इनपुट वोल्टेज गिवन थी, बताता हूँ, है ना, वहाँ पर हमें गिवन था number of turns in primary, वो हमें गिवन था हंड्रेड, ठीक है। हमें जो ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो गिवन था वो हमें गिवन था हंड्रेड, ठीक है। ये क्या होता है, तो सबसे पहले हम निकालते हैं और हमें गिवन था पावर, पावर गिवन था हमें इलेवन हंड्रेड वाट गिवन था, और हमें गिवन था प्राइमरी का वोल्टेज गिवन था वो हमें टू ट्वेंटी वोल्ट हमें गिवन था। पहला पार्ट कह रहा था कि बताओ, कह रहा है कि सेकेंडरी में टर्न्स कितने होंगे, है ना। बैक आते थोड़ा देखते क्वेश्चन नंबर वन क्या था। तो क्वेश्चन वन हमसे कह रहा था कि बताओ total number of turns in the secondary, यानी द्वितीय कुंडली में घुमावों की संख्या कितनी होगी, है ना। सेकंड क्वेश्चन था करंट इन प्राइमरी, और प्राइमरी में करंट कितना होगा। हम दोनों कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि हमें पता है कि जो ट्रांसफॉर्मेशन ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो कितना गिवन है हमें, हंड्रेड गिवन है। तो ये हंड्रेड किसके इक्वल होता है, ये इक्वल होता है, देखो ये स्टेप अप ट्रांसफार्मर है ना, तो फॉर्मूला क्या होगा, number of turns in secondary divide by number of turns in primary, ठीक है। तो this imply number of turns in secondary कितना हो जाएगा, वो हंड्रेड टाइम्स हो जाएगा number of turns in primary, ठीक। तो ये हो जाएगा हंड्रेड इन टू, प्राइमरी में टर्न्स कितने हैं, देखो एनपी की वैल्यू गिवन थी यहाँ पर हंड्रेड गिवन है, तो कितना हो जाएगा टोटल, ये हो जाएगा one zero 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 zero, ये हो जाएगा टोटल नंबर ऑफ टर्न्स, यानी दिस इंप्लाइज कि हमारे पास जो एन एस यानी number of turns in secondary है वो कितना होना चाहिए, वो हमारे पास टेन थाउजेंड होना चाहिए। सेकंड पार्ट पूछा था बताओ कि प्राइमरी में कितना करंट फ्लो कर रहा है, यानी हमें आईपी की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, ठीक है। याद रखना जो पावर का फॉर्मूला होता है, पावर ट्रांसफार्मर कभी भी पावर को घटाता या बढ़ाता नहीं है, ये पॉइंट याद रखना है ना। पावर फिक्स रहता है, वोल्टेज बढ़ सकता है घट सकता है, करंट भी घट सकता है बढ़ सकता है, लेकिन पावर फिक्स रहता है, पावर कभी भी चेंज नहीं होता है। तो पावर का फॉर्मूला क्या होगा, ये हो जाएगा आई एस इंटू वी, इसको आप लिख सकते हो पावर इक्वल टू क्या होता है, वी इंटू आई होता है। तो वी इंटू आई की जगह आप लिख सकते हो V into primary and current into primary, ठीक है। तो यहां से करंट इन प्राइमरी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, power divide by voltage in primary. Power हमें गिवन था इलेवन हंड्रेड वाट गिवन था और वोल्टेज इन प्राइमरी गिवन था वो टू ट्वेंटी वोल्ट गिवन था, ठीक है। यहां से सॉल्व करेंगे तो पूरी वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये हो जाएगा टोटल आपका फाइव टाइम में कैंसिल आ जाएगा आपका फाइव एम्पियर, ठीक है। तो दूसरा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, पहला तो आंसर आ गया था number of turns in secondary thousand, अब आ गया प्राइमरी में करंट कितना फ्लो कर रहा है, वो हमें फाइव एम्पियर का करंट फ्लो कर रहा है। बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की। क्वेश्चन नंबर थर्ड हमसे क्या पूछा था देख लेते हैं, थर्ड फोर्थ में क्या पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में हमसे पूछा है, देख लो, यानी ऑप्शन नंबर सी में पूछा है वोल्टेज अक्रॉस अक्रॉस सेकेंडरी पूछा गया है, फिर करंट पूछा है सेकेंडरी में, और फिर पूछा है पावर इन सेकेंडरी, यानी वोल्टेज करंट और पावर पूछा है सेकेंडरी कॉइल में कितना कितना होगा।
ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं वोल्टेज इन सेकेंडरी कितना होगा। तो voltage in secondary divide by voltage in primary, ये इक्वल टू होता है number of turns in secondary divide by number of turns in primary. तो यहाँ से हम लिख सकते हैं voltage in secondary equal to number N S by N P, और ये इंटू हो जाएगा वोल्टेज इन प्राइमरी। तो नंबर ऑफ सेकेंडरी में कितने टर्न्स थे, टेन थाउजेंड टर्न्स थे, और प्राइमरी में टर्न्स थे वो हंड्रेड थे। और वोल्टेज इन प्राइमरी कितना था, वो हमें टू ट्वेंटी वोल्ट गिवन था। तो यहाँ से दो से दो जीरो कैंसिल आउट होगा, जो सेकेंडरी में वोल्टेज आएगा उसकी वैल्यू होगी टू ट्वेंटी इंटू डबल जीरो, यानी ट्वेंटी टू थाउजेंड वोल्ट का करंट कहाँ फ्लो करेगा, आपके सेकेंडरी में फ्लो करेगा। तो सेकेंडरी में वोल्टेज कितना आ गया, ट्वेंटी टू थाउजेंड वोल्ट, है ना, कितना आएगा, टू ट्वेंटी थाउजेंड वोल्ट। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर क्या था कि बताओ आपके सेकेंडरी में करंट कितना फ्लो करेगा। तो मैंने कहा पावर कभी भी चेंज नहीं करता है, तो पावर भी इसके लिए सेम होगा। पावर क्या होगा, voltage in secondary into current in secondary. तो यहाँ से करंट इन सेकेंडरी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, power divide by voltage in secondary. तो पावर हो गया इलेवन हंड्रेड वाट और वोल्टेज कितना आ गया बाईस हजार। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल होगा, इसको डिवाइड करोगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी टाइम्स में हो जाएगा one by twenty. This implies current in secondary हो जाएगा वन बाई ट्वेंटी का वैल्यू निकालना जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर आ जाएगा। तो सेकेंडरी में कितना आ गया, करंट आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। चलो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ना फाइव बता देना। कह रहा था बताओ voltage in power in secondary कितना होगा। तो मैंने कहा था पावर सेम रहता है, पावर कभी भी चेंज नहीं करता है। तो पावर इन सेकेंडरी कितना होगा, वो अभी भी इलेवन हंड्रेड वॉट ही होगा, है ना, ये कोई चेंज नहीं करेगा। इस प्रकार से आपका चार चारों पार्ट का आंसर यानी फाइव पार्ट का आंसर यहाँ से आपको मिल जाता है पूरा का पूरा न्यूमेरिकल। और बात करते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन कर रहा है deduce the expression for expression by drawing a suitable ray diagram for the refractive index of a triangular glass prism in terms of angle of minimum deviation D and angle of prism A. ठीक है, तो आपको एक प्रिज्म के लिए क्या करना है, एक मिनिमम डेविएशन के लिए आपको एक रिलेशनशिप फाइंड करना है एंगल ऑफ प्रिज्म में और म्यू में, मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के टर्म में। उसके बाद क्या करना है कि आपको एक ड्रॉ ए प्लॉट, एक डायग्राम प्लॉट करना है, यानी एक आपको ग्राफ प्लॉट करना है किसी के बीच में, एंगल ऑफ डेविएशन और एंगल ऑफ इंसिडेंस के बीच में। ठीक है, तो बात करते हैं सबसे पहले हम इसका हमें डेविएशन करना है। तो ये देखो रहा पूरा का पूरा मैंने यहाँ पर आपको डेविएशन करके रखा है, आपको समझते जाता हूँ एक बार। तो ये हमारा ए बी सी क्या हो गया, एक हमारे पास प्रिज्म हो गया। यहाँ पर सब कुछ मैं डिनोट कर दूँ, ये पी क्यू है, पी क्यू हो गया इंसिडेंट रे, ठीक है, क्यू आर होगा, इसको हम लोग रिफ्लेक्टेड रे बोलते हैं जो प्रिज्म के अंदर होता है, और जब आर एस जब इस रे प्रिज्म के दूसरे साइड से निकल जाती है इसको हम बोलते हैं हम इमर्जेंट रे बोलते हैं। ऊपर में एंगल ए बन रहा है जिसको हम एंगल ऑफ प्रिज्म बोलेंगे, है ना। आई वन बन रहा होगा इधर, आई वन को हम बोलते हैं, इस आई वन को बोलते हैं angle of incidence for, for face A B. नीचे आर वन बन रहा है, आर वन को हम लोग बोलते हैं Refracted angle of face A B. फिर यहाँ पर बनेगा आई टू दिख रहा होगा, आई टू को हम लोग बोलते हैं emergent ray angle for face A C face के लिए, और are to हो जाता है हमारा incident angle for force for face A C. A C के लिए इंसिडेंट एंगल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा are to. तो टोटल डेविएशन वो हम कैसे डिफाइन करते हैं, जो टोटल डेविएशन का जो आपका यहाँ पर फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला होता है, डेल्टा का फॉर्मूला होता है, ये इक्वल टू होता है I one plus I two minus R one plus R two, ठीक, and R one plus R two की वैल्यू है वो ए के इक्वल हो जाती है, ठीक है। फॉर मिनिमम डेविएशन है ना, जब for minimum deviation, for minimum deviation, जब मिनिमम डेविएशन होगा यानी जब लाइट कम से कम डेविएट करे, जब मिनिमम डेविएशन होगा उसमें क्या होता है, डेल्टा की वैल्यू होती है वो डेल्टा एम की इक्वल हो जाती है, और जो आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस जो I one और आई टू था, I one और आई टू वो आई की इक्वल हो जाता है। तो यहाँ से क्या लिख पाओगे, तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है, I one are to की जगह मैंने क्या लिख दिया था, ए लिख दिया था, तो यहाँ पर हम चाहे तो इसको लिख सकते हो delta equal to I one plus I two minus A. तो डेल्टा एम का वैल्यू कितना हो जाएगा, I one और आई टू की जगह क्या पुट कर दोगे, I one और आई टू की जगह हम दोनों जगह हम I put कर लेते हैं, तो आई, तो डेल्टा एम का वैल्यू हो जाएगा two into I minus A, या आई को लिख सकते हो A plus delta M divide by two, ठीक। जब मिनिमम डेविएशन होगा उसमें आर वन और are to भी आर के इक्वल हो जाता है, तो यानी R one plus R two की वैल्यू ए लिख सकते हो। मैंने क्या कर दिया यहाँ पर, आर की जगह क्या लिख दिया, यानी आर वन are to की जगह मैंने क्या लिख दिया, आर लिख लिया है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, आर वन यानी टू आर वन, यानी लिख सकते हो टू are की वैल्यू ए की इक्वल हो जाएगी, और this implies यहाँ से जो आर की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, ए बाई टू के इक्वल आ जाएगी। फ्रॉम स्नेल से बात करते हैं एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस ए, जो हमारा सरफेस है ए बी है ना, ए बी जो सरफेस है इसके लिए बात करें तो mu into sine I one की वैल्यू हो जाएगी mu two into sine R two. यहाँ पर म्यू वन की वैल्यू वन है क्योंकि जो एयर का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स होता है वो वन होता है, और ग्लास प्रिज्म का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स म्यू टू की वैल्यू म्यू है। तो यहाँ से म्यू का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, म्यू का म्यू, तो हमारे से म्यू के का इक्वल टू हो जाएगा sine I by sine R, है ना, यानी sine I one by sine R one हो जाएगा यहाँ से हमारा formula, sine I one by R one. अब साइन इंटू I one की वैल्यू कितनी है, तो I one के लिए देखो मैंने यहाँ पर पुट किया था A plus delta M by two, और आर का फॉर्मूला क्या आया था ए बाई टू, है ना, आर का कितना आई थी, ये हमारा ए बाई टू आ गया था। तो आर वन की जब मैंने क्या पुट कर दिया यहाँ पर ए बाई टू पुट कर दिया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा म्यू का, यही हमारे लेसन यहाँ पर फाइंड आउट करना था। तो यहाँ पर हमारा फाइनल लेसन तब क्या आएगा, म्यू इक्वल टू हो जाएगा sine A plus delta M by two and divide by sine A by two, ठीक है। ध्यान देखना एक एक करके स्टेप बाय स्टेप आपको सब समझ आ जाएगा यहाँ पर मैंने क्या किया है।
तो ये हो गया हमारे पास मिनिमम डेविएशन का फॉर्मूला हो गया यहाँ पर पूरा का पूरा, ठीक है, जो मैंने यहाँ पर लिखा था, ठीक है। अब बात करते हैं हम यहाँ पर, हमसे पूछा गया था ग्राफ, है ना, हमसे क्या पूछा गया था, हमसे यहाँ पर पूछा गया था ग्राफ। तो ग्राफ का फॉर्मूला, ग्राफ हमें किस किस के बीच बनाना था, तो वो चीज़ मैंने आपको पहले लिख दिया, इसको आपको लिखने की जरूरत नहीं है, है ना, बस आपको यहाँ पर देखना है ग्राफ। तो ये ग्राफ हो जाता है हमारे किसके बीच का, एंगल ऑफ डेविएशन के बीच का, और ये एंगल ऑफ इंसिडेंस के बीच का ये ग्राफ है, है ना, एंगल ऑफ इंसिडेंस। और ये कौन सा है, इसको हम बोलते हैं एंगल, इसे बोलते हैं एंगल ऑफ डेविएशन। तो यहाँ पर लिख लेंगे आप लोग, ये क्या है, ये आपका है एंगल ऑफ डेविएशन, ठीक है। तो ग्राफ का आपको ये नेचर याद रखना कि ग्राफ कैसे बनता है। ये ग्राफ होता है लाइन, है ना, जो मैंने यहाँ पर बनाया आपको ब्लू कलर से, तो ये, ये ग्राफ है जो मैं ब्लू कलर से बनाया, ये ग्राफ होता है, ठीक है। एक पॉइंट पर ये मिनिमम आती है, मिनिमम पे हमें ये मिनिमम डेविएशन मिलता है और इसमें आई वन और आई टू की वैल्यू इक्वल होती है, है ना, यानी एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस दोनों की वैल्यू इसमें इक्वल हो जाती है, ठीक है। बात करते हैं अब हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए, थोड़ा देख लो। तो हिंदी मीडियम के लिए के स्टूडेंट्स के लिए मैंने सब कुछ जो वहाँ बताया वही सब सेम है। पी क्यू क्या है हमारे एक, देखो यहाँ पर जो पी क्यू है ये हमारे आपतित किरण है, क्यू आर है हमारे वो अपवर्तित किरण है, आर एस हमारी निर्गत किरण है, ठीक है। ये हमारा एंगल ऑफ प्रिज्म हो जाएगा ऊपर, आई वन हो जाएगा ये हमारा फलक ए बी पर आपतन कोण हो जाएगा, जो आई टू है वो हमारा फलक ए बी ए सी पर निर्गत कोण है, आर वन की वैल्यू वो फलक ए बी पर अपवर्तन का कोण और आर टू हो जाएगा फलक ए सी पर अपवर्तन का कोण, ठीक है। बाकी जो प्रूफ का पार्ट है वो प्रूफ का पार्ट बिल्कुल सेम है जो मैंने वहां पर पहले बताया है ना, कि डेल्टा जो हमारा डेविएशन का फॉर्मूला होता है वो I one plus I two minus R one plus R two के इक्वल होता है और R one plus R two की वैल्यू वो एंगल ऑफ प्रिज्म के इक्वल हो जाता है। तो यहाँ से लिख सकते हो delta equal to I one plus I two minus A. For delta minimum यानी जब मिनिमम डेविएशन होगा उसमें क्या होता है, आई वन आई टू आई के इक्वल हो जाएगा और डेल्टा की वैल्यू क्या हो जाएगी, हमें पता है क्या ऊपर से मैंने लिखा था I one plus I two minus A. तो यहाँ से डेल्टा एम की जगह पुट कर दोगे तो I one plus I two की जगह आई I put कर लो तो टू आई हो जाएगा माइनस ए हो जाएगा। यहाँ से आप इस आई की वैल्यू निकालो तो आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, del A plus delta M by two. Similarly जब मिनिमम डेविएशन होता है उसमें आर वन, आर वन और आर टू की वैल्यू आर के इक्वल हो जाती है। और हमें पता है कि R one plus R two की वैल्यू ए के इक्वल होता है, दिस इंप्लाई जो आर की वैल्यू होगी वो किसके इक्वल आ जाएगी, ए बाई टू के इक्वल। तो हमें सतह ए बी पर अपवर्तन के स्नेल के नियम से पता है कि mu one into sine I one equal to mu two into sine R two होता है। सिंस यहाँ पर जो म्यू वन है यानी जो पहला जो मीडियम है वो हमारा एयर है, तो एयर के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो जाता है हमारा अपवर्तनांक वन हो जाएगा और म्यू टू की वैल्यू म्यू हो जाएगी। तो mu equal to sine I upon sine R होता है, आई की वैल्यू को पुट कर देंगे A plus delta M by two, मैंने यहाँ पर लिखा ही हुआ था, आपको देख सकते हो यहाँ पर। ये हो गया आई की वैल्यू हो गई और आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी वो ए बाई टू हो जाएगा। तो पुट करने पर ये हो जाएगा हमारा फॉर्मूला फाइनल। तो यहाँ से हम लिख सकते हो कि जो फॉर्मूला होता है वो होता है sine A plus delta M by two.
ठीक है, divide by sine A by two. याद रखना कि जब आप डेरिवेशन करोगे तो वहाँ देखना कि वहाँ पर जो हमें सिंबल दिया गया वही यूज करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर डेल्टा एम पुट किया है, आपके क्वेश्चन में वहाँ पर उसने कहा है कि डेल्टा एम की जगह डी लिख लेना, ठीक है, तो आप वहाँ पर डी लिख लेंगे। फिर आता हमारे पास कि हमें एक डायग्राम, एक हमें ग्राफ ड्रॉ करना था विचलन कोण और आपतन कोण के बीच में। तो ये विचलन कोण और आपतन कोण के बीच का एंगल होता है और दोनों इक्वल कब होते हैं, ये मिनिमम कब मिलता है, जब I one और आई टू की वैल्यू इक्वल हो जाए, उसमें हमें मिनिमम डेविएशन मिलता है, ठीक है। बात समझ आ गई। ये पूरा का पूरा था आपका डेरिवेशन किसके लिए, class twelve JAC board set one का डिटेल सोल्यूशन था, है ना। वीडियो को बारीकी से देखो, जो नहीं आंसर आता है उसको आंसर को अपने कॉपी में लिखो और उसे सॉल्व करो, ठीक है। बाकी जो भी मॉडल पेपर आएगा और मैथ्स का, केमिस्ट्री का जो भी अभी आंसर शीट है, जो भी सॉल्यूशन है वो हम आपको जल्द ही यूट्यूब पर अपलोड कर देंगे, ठीक है। तब तक जुड़ने के लिए धन्यवाद। बाकी Telegram Group को ज्वाइन कर लो और चैनल को चाहे तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो।